नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका दोस्त aman bhagat और आप सबका फिर से स्वागत करता हूं हमारी इस नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप जियो के Caller Tune को कैसे करके बंद कर सकते हो। तो आप सबको पता ही होगा कि जियो का Caller Tune क्या रहता है। जियो का Caller Tune हम उसको बोलते हैं जो कि एक गाना बजता है, एक म्यूजिक बजता है जब कोई भी बंदा हमको कॉल करता है। मतलब कि हमारे फोन में वो रिंगटोन नहीं बजता है, जो आगे वाला बंदा जो हम लोग को कॉल लगाता है तो उधर जो कि है रिंग होने के बजाय कोई गाना बजता है, जो गाना आपने सेट करके रखा है। तो बेसिकली आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने वाला हूँ कि वो जो जियो पे आपने जो गाना लगा रखा है अपने जियो के सिम पे, जो आगे वाले पर्सन को सुनाई देता है, उसको आप ऑफ करके जो सिंपल रिंग वाला जो टोन रहता है, जो सिंपल कोई भी कॉल लगाने से रिंग करता है, वो नॉर्मल आप रिंग टोन पे कैसे वापस ला सकते हो, मतलब कि आपका जो गाना लगा हुआ है वो बिल्कुल हट जाएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और प्रैक्टिकली सीख लेते हैं। दोस्तों तो जियो के सिम में Caller Tune बंद करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में मैसेजिंग का ऐप खोल लेना है, जिससे आप मैसेज वगैरह रीड करते हो, मैसेज वगैरह सेंड करते हो। तो नॉर्मल जो मैसेज का ऐप रहता है आपको वो खोल लेना है और वहाँ पे जो नीचे स्टार्ट चैट का बटन दिया रहता है आपको स्टार्ट चैट पे क्लिक कर देना है। तो स्टार्ट चैट पे क्लिक करके जैसे कि आप सबको पता होगा आप इधर से किसी को भी मैसेज कर पाते हो, तो सिंपली आपको इसको खोल लेना है। और इधर टू में आपको एक नंबर लिखना है, नंबर लिखना है five six seven eight nine, ठीक है। सिंपल सा नंबर है five six seven eight nine लिख देना और इस पर क्लिक कर देना, सेंड टू five six seven eight nine जो लिखा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद आपके सामने पूरा मैसेज वाला इंटरफेस खुल के आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको टेक्स्ट लिखना है मैसेज में। आ, इधर मैं आप लोग को क्या मैसेज लिख के भेजना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो आप सबसे पहले कैपिटल लेटर अपने कीबोर्ड में चालू कर लेना एंड उसके बाद लिखना है S T O P stop, ठीक है। आपको पूरा स्टॉप को कैपिटल लेटर में ही लिखना है। तो इधर मैंने मैसेज में लिखा है S T O P stop और पूरा कैपिटल है, खाली आपको इतना ही लिखना है और कुछ नहीं लिखना है, ठीक है। इतना लिखने के बाद आपको इसको सेंड कर देना है। अब आप सेंड किससे करोगे, अपने जियो वाले सिम से सेंड करोगे, जिस सिम में जो कि है आपको Caller Tune का सर्विस को बंद करना है। तो इधर जो कि है मैं सेंड कर देता हूँ। तो मैंने सिम वन से सेंड किया, सिम वन में मेरा जियो है इसलिए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा मैसेज अभी सेंड नहीं हुआ। तो इसको नहीं जाने का एक रीज़न है कि मेरे फ़ोन में जो कि है, मेरे मतलब जियो वाले सिम में मैंने बहुत दिन से रिचार्ज नहीं कराया, इसलिए जो कि है मैसेज वगैरह नहीं जा रहा है, कॉल वगैरह भी नहीं लगता है। पर आपके साथ ऐसा होगा नहीं, क्योंकि आप जो कि है रेगुलर रिचार्ज कराते रहोगे तो आपके साथ ऐसा नहीं होगा। तो आप सेंड करोगे तो सिंपली सेंड हो जाएगा और सेंड होने के बाद तुरंत ही जो कि है आपके पास एक रिप्लाई आएगा जियो की तरफ से। जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे रिप्लाई मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो कुछ ऐसा रिप्लाई दिखेगा। तो इधर में जो कि है कुछ ऐसा रिप्लाई आने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, फिर से आपको इधर एक मैसेज सेंड करना है। मैसेज में आपको सिंपली लिखना है वन, वन लिख के आपको दोबारा से सेंड कर देना है। आप वन लिख के सेंड करोगे तो उसके बाद फिर से आपके पास एक रिप्लाई आएगा और उसमें लिखा रहेगा कि आपका जो Caller Tune का सर्विसेज है आपके जियो नंबर पे उसको बंद कर दिया गया है, ठीक है। तो ऐसे सिंपल सा प्रोसेस है, आपको जो कि है ये सिंपल सा स्टेप फॉलो करना है। तो मैंने आपको नंबर बता दिया five six seven eight nine पे आ, मैसेज करना है, स्टॉप लिख के, स्टॉप लिख के मैसेज करोगे तो आपके सामने एक मैसेज वापस आएगा। तो आपको सिंपली वन लिख के फिर रिप्लाई कर देना है। तो फिर आपके पास दोबारा से एक मैसेज आएगा जिसमें आपको क्लियरली लिखा रहेगा कि आपका Caller Tune को बंद कर दिया गया है। तो इतना से प्रोसेस, आप इतना से प्रोसेस फॉलो करोगे तो आपका Caller Tune बहुत ही आसानी से बंद हो जाएगा। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो में एक लाइक जरूर कर देना और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।